कहते हैं इतिहास जीतने वाले के हिसाब से लिखा जाता है। आज के शासक दारा शिकोह और औरंगजेब के बहाने गुड mughal और बैड mughal की बात करते हैं। इतिहास को फिर से लिखने की बात हो रही है।
अगर mughal नहीं आए होते तो क्या भारत में लाल किला व ताजमहल होता? क्या तमाम खूबसूरत इमारतें होती?
तब हमारे यहाँ अजंता, एलोरा की गुफाएं, सांची का स्तूप, खजुराहो के मंदिर, दक्षिण के भव्य मंदिर, तंजौर की मूर्ति कला मौजूद होते, उड़ीसा के मंदिर होते।
अगर mughal न होते तो क्या समोसा होता, mughal चिकन बिरयानी होती?
हमारे यहाँ पकौड़ी थी, पुलाव था।
सूफीवाद, गंगा जमुनी तहजीब और हिंदी में उर्दू की मिठास कहाँ होती?
सूफीवाद, उर्दू और गंगा जमुनी तहजीब जैसी चीजें बाबर के आने के दो सौ पचास से तीन सौ साल पहले अमीर खुसरो ला चुके थे। तबले और सितार की खोज अमीर खुसरो ने इसी दौर में की थी।
क्या मुगलों की दी गई शेरो शायरी होती?
शेरो शायरी क्षणिक मात्र संतुष्टि देती है, जबकि हमारे तुलसीदास व वाल्मीकि रामायण पहले से थी, जिसका पाठ आज भी घर घर में किया जाता है। हिन्दूओं की खास बात रही कि हमने किसी अन्य धर्म में जो अच्छा था उसे तन मन से आत्मसात किया। अन्य पर मन भेद होने के बाद भी एक साथ रहना सीखा। अब हमारे सिलेबस में मुगल काल के आठ सौ साल का इतिहास नहीं पढ़ाया जाएगा, लेकिन इस काल का जो स्ट्रक्चर खड़ा है उसका क्या होगा? क्या इसे पर्दों से ढक दिया जाएगा? व्रिटिश शासन के दो सौ सालों में हिंदुस्तान पर पांच सौ से ज्यादा नवाबों व रजवाड़ों का राज था, जो पूर्णतः अंग्रेजों के प्रति नतमस्तक ही नहीं गुलाम थे। विडंबना देखिए, अधिकतर ऐसे परिवारी ही आज गद्दी पर बैठ हमें प्रजातंत्र का पाठ पढ़ा रहे हैं। कुल मिलाकर बात करें तो इतिहास लिखते समय हर बार समय और सोच व परिपेक्ष के हिसाब से इसमें परिवर्तन होता रहता है, लेकिन थोपा हुआ इतिहास कहानियों के अलावा कुछ नहीं होता। जनमानस इसे स्वीकार नहीं करता।